Hindi medium academy में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अरुण कुमार यादव और आज इस वीडियो में हम देखेंगे विज्ञान कक्षा आठ की एनसीईआरटी का जो अध्याय चार है, धातु और अधातु, इसके ऊपर कुछ MCQs यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न। और इसके अलावा अगर आप अलग अलग सोशल मीडियाज पे हमें फॉलो करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिंक दिए गए हैं। जैसे कि अगर आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो इसकी आईडी है at the rate Hindi medium, तो यहाँ से आप hindi medium को फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप फेसबुक पेज फॉलो करना चाहते हैं तो उसकी आईडी है at the rate Hindi medium academy. और अगर आप वेबसाइट पे विजिट करना चाहते हैं तो वो है Hindi medium academy dot com, यहाँ से आपको ये वेबसाइट मिल जाएगी। और अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल्स पे विजिट कर सकते हैं, ठीक है। मैथ्स के लिए आप एक स्टडी पे जा सकते हैं और साइंस के लिए, इंग्लिश मीडियम की साइंस के लिए डियर साइंस ये चैनल है, ठीक। तो चलिए पहला प्रश्न शुरू करते हैं। तो जो यहाँ पे पहला प्रश्न है इसमें क्या बोला गया? इसमें बोला गया धातुओं का वह गुण जिसके कारण उन्हें पीट कर सीट में परिवर्तित किया जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं? आपके पास चार ऑप्शन है, चमक, कठोरता, आघात वर्धनीयता और तन्यता। इनमें से जो भी आपको सही लगता है आप कमेंट बॉक्स में उसका आंसर दे सकते हैं। जैसे कि अगर आपको लगता है ए सही है तो आप लिखेंगे वन ए, मतलब पहले क्वेश्चन का आंसर ए होगा। अगर आपको लगता है बी सही है तो आप लिखेंगे वन बी, मतलब पहले का आंसर बी है। अगर आपको लगता है सी सही है तो आप लिखेंगे वन सी। अगर आपको लगता है डी सही है तो लिखेंगे वन डी, मतलब पहले क्वेश्चन का आंसर डी। जो भी आपको लगता है आप कमेंट में इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब इसका आंसर देखते हैं कि इसका सही उत्तर क्या है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, यानी कि आघात वर्धनीयता। आपको याद रखना है कि धातुओं का वह गुण जिसके कारण जब हम उन्हें पीटते हैं तो वो फैलकर सीट में परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है ना, पतली पतली सीट्स बन जाती हैं उनकी। इस गुण को हम बोलते हैं आघात वर्धनीयता, ठीक। तो ये पहली बात आपको याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और बहुत बार ये पूछा गया है, ठीक। तो पहले का हो गया सी उत्तर सही है, तो मतलब जिसने वन का सी लिखा था, ठीक है, उसका उत्तर करेक्ट है यहाँ पर, ठीक। चलिए अब दूसरा प्रश्न देखते हैं। तो जो दूसरा प्रश्न है इसमें बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सा धातु नहीं है। आपके पास ये सामने चार ऑप्शन नजर आ रहे होंगे आपको। ऑप्शन ए तांबा, option B aluminium, option C sulphur, option D लोहा। तो इसमें से कौन सा धातु नहीं है ये बताना है आपको, ठीक है। अगर आपको लगता है ए सही है तो आप लिखेंगे टू ए, अगर आपको लगता है बी सही है तो टू बी, सी अगर आपको लगता है तो टू सी और डी अगर आपको लगता है तो टू डी। इस तरह से जो भी आपको उत्तर सही लगता है आप उसको वीडियो पॉज करके उसका आंसर कमेंट में लिख सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद आपने अपना आंसर दे दिया होगा। चलिए अब आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर सही जो है वो है सी। देखो जो तांबा है वो भी धातु है, एल्युमिनियम भी धातु है, लोहा भी धातु है। सल्फर जो है ये एक अधातु होता है, मतलब ये धातु नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, ठीक। चलिए तो यहाँ पर अब बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर थ्री। तो जो प्रश्न तीन है इसमें बोला गया है एक अधातु जिसमें चमक होती है। ठीक है, आप लोग जानते हैं कि जो अधातु होते हैं उसमें चमक अक्सर नहीं होती है, लेकिन क्या कोई ऐसा अधातु भी है जिसमें चमक होती है, उसी का हमें नाम बताना है। आपके सामने ऑप्शन है कोयला, आयोडीन, सल्फर, ब्रोमीन। तो इसमें से कौन सी ऐसी अधातु है जिसमें चमक होती है? ठीक है, ज्यादातर अधातु में चमक नहीं होती, लेकिन इनमें से एक ऐसा भी है जिसमें चमक होती है, भले ही वो अधातु है तब भी। आपको बताना है कि वो कौन सा है। ठीक, फिर से आपको अपना उत्तर कमेंट में लिखना है। तो इसका सही आंसर देख लेते हैं। इसका सही आंसर है आयोडीन। ठीक है, आयोडीन एक अधातु हुए होते हुए भी, ठीक है, अपने पास चमक रखता है, मतलब ये अधातु है उसके बावजूद भी ये चमकीला होता है। आपको ये बात याद रखनी है, बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कई बार पूछ लेते हैं कि ऐसे एक अधातु का नाम बता दो जिसमें चमक होती है, तो आप बोलेंगे आयोडीन एक ऐसा अधातु है, ठीक है, जिसमें चमक होती है। चलिए अब आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न चार, वह कौन सा अधातु है जो विद्युत का सुचालक है? आप लोग जानते हैं कि जो अधातु होते हैं वो ज्यादातर विद्युत के सुचालक नहीं होते हैं, लेकिन क्या कोई ऐसा अधातु भी है जो विद्युत का सुचालक होता है, वो आपको बताना है। अगर हाँ तो कौन सा? ऑप्शन ए है ग्रेफाइट, ऑप्शन बी है ऑक्सीजन, ऑप्शन सी है कार्बन, ऑप्शन डी है सल्फर। तो इसमें से कौन सा? ठीक, वीडियो आप पॉज करेंगे और कोशिश करेंगे कि इसका उत्तर आप कमेंट में लिख पाए। देखो, जब आप कमेंट में उत्तर लिखते हो तो उससे पता लगता है कि आप जो ये वीडियो है इसको ध्यान से देख रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं इसमें पार्टिसिपेट करने की। ठीक है, तो जब आपके उत्तर आते हैं कमेंट में तो इससे मुझे भी थोड़ा कॉन्फिडेंस मिलता है कि जो मैं यहाँ पे मेहनत कर रहा हूँ वो बेकार नहीं हो रही है, बच्चे भाग ले रहे हैं। ठीक है, इसलिए आपको क्या करना है, जो भी उत्तर आपको लगता है कि ये सही है, ठीक है, वो आप कमेंट में दो और फिर जब मैं आंसर बताऊं तो उससे मैच करो, फिर आप देखो कि आपको कितना पता था, कितने उत्तर आपके सही हुए हैं। तो चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं। इसका उत्तर है ग्रेफाइट। ठीक है, जो ग्रेफाइट होता है, ठीक है, ये एक अधातु है, इसके बावजूद ये विद्युत का सुचालक होता है। ग्रेफाइट आप सबने देखा होगा, ठीक है, जो पेंसिल की नोक जिससे बनी होती है वो काली वाली जिसे आप लिखते हो वो ग्रेफाइट से बनी होती है। ठीक है ना, पेंसिल में किनारे किनारे लकड़ी होती है और बीच में क्या होता है वो जिससे आप लिख पाते हो, ग्रेफाइट ही होता है वो। ठीक है, तो जो ग्रेफाइट होता है वो विद्युत का सुचालक है, मतलब उसमें से करंट फ्लो कर सकता है। ठीक है, तो आपको ये बात याद रखनी है। तो ये हो गया चौथा प्रश्न। अब अगले की बात करते हैं। अगला प्रश्न है कि धातुओं के ऑक्साइड होते हैं, ऑप्शन है अम्लीय, क्षारीय, उदासीन या इनमें से कोई नहीं। धातुओं के ऑक्साइड मतलब जब धातु ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेंगे तो क्या बनाते हैं, धात्विक ऑक्साइड। जो जो धातु के ऑक्साइड होते हैं, जैसे एल्युमिनियम ऑक्साइड, एल्युमिनियम एक धातु है, और वो धातु का ऑक्साइड हो गया। ठीक है, मैग्नीशियम ऑक्साइड मतलब मैग्नीशियम का ऑक्साइड, मैग्नीशियम एक धातु है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या हो गया, धातु का ऑक्साइड हो गया। कॉपर ऑक्साइड, कॉपर यानी कि तांबा एक धातु है तो वो धातु का ऑक्साइड हो गया। तो जितने भी धातु के ऑक्साइड होते हैं ज्यादातर वो कैसे होते हैं ये आपको बताना है। आपके सामने चार ऑप्शन है। तो चलिए, अब उम्मीद है आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसका आंसर है क्षारीय, मतलब ज्यादातर जो धातु के ऑक्साइड होते हैं उनकी प्रवृत्ति कैसी होती है, क्षारीय प्रवृत्ति के होते हैं। ठीक है, अम्ल और क्षार क्या होते हैं ये मैंने आपको पढ़ा रखा है। अगर आपने नहीं देखी है वीडियो, आपको नहीं पता है कि अम्ल और क्षार क्या होते हैं, आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो आप इस चैप्टर की वीडियो को देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो देखो जो प्रश्न छह इसमें बोला गया सबसे अधिक सक्रिय धातु है। ठीक है, सबसे अधिक सक्रिय धातु, आपके पास चार ऑप्शन है, पोटेशियम, सोडियम, तांबा, सोना। ठीक है, तो इसमें से कौन सा सही है ये आपको बताना है। अगर आपको नहीं पता, ठीक है, तो आप एक काम करो, ये जो सारणी है, ठीक है, सक्रियता श्रेणी की, जिसमें धातुओं की सापेक्ष अभिक्रियाशीलताएं दी गई हैं, आप ये याद कर लेना। ठीक है, ये बहुत काम आएगा आपके। जो ऊपर है वो सबसे अधिक अभिक्रियाशील है, जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे घटती अभिक्रियाशीलता हमें दिखाई देगी, मतलब ये सबसे ऊपर वाला सबसे ज़्यादा अभिक्रियाशील, फिर उससे कम, फिर उससे कम है, उससे कम, और सबसे नीचे सबसे कम। ठीक है, ये सभी किसकी हैं, धातुओं की अभिक्रियाशीलता है। यहाँ पे बस एक अधातु है हाइड्रोजन, आप याद रखना जो यहाँ पे हाइड्रोजन दिया गया है ये धातु नहीं है, ये अधातु है। ठीक है, तो हाइड्रोजन छोड़ के बाकी सब चीजें क्या यहाँ पे धातु है। तो जो हाइड्रोजन के ऊपर आ रही हैं मतलब ये हाइड्रोजन से ज्यादा अभिक्रियाशील हैं, और जो नीचे आ रही हैं ये हाइड्रोजन से कम अभिक्रियाशील हैं। जो ऊपर है ये भी धातु है, जो नीचे है ये भी धातु है, लेकिन हाइड्रोजन एक अधातु है। ठीक है, हाइड्रोजन क्या है, ये एक अधातु है, आप याद रखना। और बाकी सब यहाँ पे जो भी दिया गया है ये सब धातु है, हाइड्रोजन को छोड़ के। तो अगर आप ये याद कर लोगे ना तो बहुत सारे प्रश्न जो सक्रियता श्रेणी के ऊपर पूछे जाते हैं वो आप आसानी से बता पाओगे। ठीक है, कम से कम आपको इतना तो याद रखना ही है कि सबसे अधिक अभिक्रियाशील कौन है, के यानी कि पोटेशियम, और सबसे कम कौन है, एयू यानी कि गोल्ड या फिर सोना। ठीक है, तो आप सबसे ज्यादा सबसे कम तो एटलीस्ट याद रखना ही रखना। ठीक है, बाकी अगर आप बाकी याद कर सको तो और अच्छी बात है। तो आपको आंसर पता लग गया होगा कि सबसे अधिक अभिक्रियाशील कौन है, पोटेशियम। ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हो, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि पोटेशियम। चलिए आगे चलते हैं। अगला है प्रश्न सात, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु है। ठीक है, पारा, कैल्शियम, पोटेशियम, सोडियम, कौन सी है इनमें से आपको बताना है।
आपको पता है यार कि रूम टेम्परेचर यानी कमरे के तापमान पर जो धातुएं होती हैं वो अधिकतर ठोस अवस्था में पाई जाती हैं, लेकिन क्या कोई ऐसी भी है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है? अगर हाँ तो इनमें से कौन सी, ये आपको बताना है। आप अपना उत्तर कमेंट में लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए अब इसका उत्तर देख लेते हैं। इसका उत्तर है पारा। ठीक है, जो पारा होता है आपने देखा होगा, जो डॉक्टर के पास थर्मामीटर होता है उसमें पारा होता है। ठीक है, वो एक लिक्विड स्टेट में होता है, मतलब द्रव अवस्था में होता है वो, लेकिन है वो एक धातु। ठीक है, तो पारा एक ऐसी धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है कमरे के तापमान पे भी। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं। अगला यानी कि प्रश्न नंबर आठ है, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली अधातु कौन सी है? पिछला क्वेश्चन था कमरे के तापमान पर द्रव में, द्रव अवस्था में धातु कौन सी है, लेकिन यहाँ पे धातु नहीं अधातु पूछा गया है। तो इसका उत्तर आपको देना है। ऑप्शन है bromine, carbon, iodine and nitrogen. ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर है ब्रोमीन। ठीक है, तो आपको याद रखना है जो ब्रोमीन है ये भी कमरे के तापमान पर द्रव होता है और जो पारा है वो भी कमरे के तापमान पर द्रव होता है, लेकिन जो पारा है वो एक धातु है और जो ब्रोमीन है वो एक अधातु है। ठीक है, जैसे कि अगर आप पिछला प्रश्न देखें तो यहाँ पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली क्या पूछा गया था? धातु। तो जब धातु पूछा जाए कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में तो आप उत्तर दोगे पारा। ठीक है, लेकिन अगर अधातु आपसे पूछा जाए, ठीक है, द्रव अवस्था में पाया जाता है अधातु कमरे के तापमान पर, तब आप दोगे ब्रोमीन। फिर से बोल रहा हूं, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसको भी आप इंपॉर्टेंट मार्क कर सकते हो कि अगर द्रव अवस्था में पूछा जाए अधातु कौन सा मिलता है कमरे के तापमान पर, तब आप बोलोगे ब्रोमीन, और अगर धातु पूछा जाए तो आप बोलोगे पारा। ठीक, आगे चलते हैं अब, यानी कि प्रश्न नंबर नौ। हम देखो जो प्रश्न नौ है इसमें बोला गया है कौन सी धातु विद्युत की सबसे अच्छी चालक है। ठीक है, आपके पास ऑप्शन है चांदी, तांबा, एल्युमिनियम या फिर लोहा। ठीक है, तो इसमें से कौन सी विद्युत की सबसे अच्छी चालक है ये आपको बताना है। तो इसका उत्तर देख लेते हैं। इसका उत्तर है चांदी। ठीक है, आपको याद रखना है जो चांदी होती है ये ऐसी धातु है जो विद्युत की सबसे अच्छी चालक होती है। ठीक है, ऐसे ही कुछ और प्रश्न पूछे जा सकते हैं, उसको भी देख लेते हैं साथ में ही। जैसे कि आपसे पूछा जाता है सबसे अच्छी आघात वर्धनीय धातु कौन सी है, तो आपको उत्तर बताना है सोना। अगर आपसे पूछा है सबसे अच्छी तन्य धातु कौन सी है, तब भी आपको उत्तर बताना है सोना। लेकिन अगर पूछा जाए सबसे अच्छी विद्युत की चालक है, तब आपको बताना है चांदी। ठीक है, तो ये तीनों बातें आप याद रखना। आघात वर्धनीयता आप जानते हैं, धातुओं का वह गुण जिसके कारण उनको हम पीट पीट के पतली पतली चादरें बना सकते हैं। और इसी तरह से तन्यता आप समझते होंगे, तन्यता का मतलब होता है धातुओं का वह गुण जिसके कारण उनके पतले पतले तार बनाए सकते हैं। जिन धातुओं के तार बनाए सकते हैं उन धातुओं को बोलते हैं तन्य। तो सबसे अच्छी तन्य धातु कौन सी है? सोना। ठीक है, इसके पास तन्यता सबसे ज्यादा होती है। तो सबसे अच्छी आघातवर्धनीय और तन्य दोनों का आंसर आएगा सोना।
लेकिन सबसे अच्छी विद्युत की चालक में आंसर आएगा चांदी। ठीक है, तो चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न यानी प्रश्न संख्या दस, इसमें बोला गया इनमें से कौन ठंडे जल के साथ तेजी से अभिक्रिया करती है? ऑप्शन है कार्बन, तांबा, सोडियम और सल्फर। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? सोडियम। आपको याद रखना है सोडियम और पोटेशियम दोनों ही जल के साथ, ठंडे जल के साथ भी तेजी से अभिक्रिया करते हैं, सोडियम और पोटेशियम दोनों। बट यहाँ पे सिर्फ सोडियम लिखा हुआ है, पोटेशियम ऑप्शन में नहीं है, तो हम सोडियम पे टिक लगाएंगे। ठीक है, अब देखो जो प्रश्न ग्यारह इसमें बोला गया ऐसा धातु जिसका उपयोग पेंसिल की लीड बनाने में किया जाता है। तो इसका आंसर मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया भी था ना, ग्रेफाइट। ठीक है, आपके पास ऑप्शन है क्लोरीन, ग्रेफाइट, हीरा, सल्फर, तो सही आंसर क्या है? ग्रेफाइट। ठीक है, आपको याद रखना है जो ग्रेफाइट है इसी का उपयोग करके पेंसिल की जो लीड है, ठीक है, वो बनाई जाती है, जो पेंसिल के बीच में आपको काला वाला पोर्शन नजर आता है जिससे आप लिखते हो। ठीक, चलिए अब आगे चलते हैं। अगला जो प्रश्न है इसमें बोला गया एक अधातु जिसका उपयोग जल शुद्ध करने में किया जाता है। ठीक है, हमें क्या बताना है, एक ऐसा धातु जिसका उपयोग कहाँ होता है? जल शुद्ध करने में। ऑप्शन क्या क्या है अपने पास? क्लोरीन, ग्रेफाइट, हीरा और सल्फर। ठीक है, तो आपने देखा होगा कई बार शहरों वगैरह में जहाँ पे पानी थोड़ा गंदा आता है वहाँ पे क्लोरीन की गोलियां बांटी जाती हैं पानी को शुद्ध करने के लिए, ताकि उसमें कीड़े मकोड़े ना हो। ठीक है, तो आपको याद रखना है ऑप्शन आएगा इसका ऑप्शन ए, यानी कि क्लोरीन। क्लोरीन एक ऐसा धातु है जिसका उपयोग करके जल को शुद्ध किया जाता है। ठीक है, आपको ये याद रखना है। चलिए अब आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या तेरह, जिसमें बोला गया धातुएं तनु अम्ल से अभिक्रिया करके कौन सी गैस बनाती हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, ऑप्शन ए है हाइड्रोजन, ऑप्शन बी है कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन सी है ऑक्सीजन, ऑप्शन डी है नाइट्रोजन। ठीक है, और जो ये क्वेश्चन है ये काफी इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना। इसका जो उत्तर आएगा वो भी अगर आपको नहीं पता तो, और अगर पता है तो अच्छी बात है, आप कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। ठीक है, तो देखो जब भी तनु अम्ल के साथ कोई धातु अभिक्रिया करती है तो कौन सी गैस बनाती है? हाइड्रोजन गैस बनाती है, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन ए सही होगा। कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन ए। ठीक है, फिर से बोल रहा हूँ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप याद रखना कि भाई अम्ल से अभिक्रिया जब धातुएं करेंगी तो हाइड्रोजन गैस का निर्माण होगा। ठीक है, क्वेश्चन ये भी आता है कि ऐसी कौन सी गैस है जिसको हम जलाते हैं तो पॉप साउंड करती है, मतलब पट पट की आवाज करती है, तो उसका आंसर भी हाइड्रोजन होगा। ठीक है, हाइड्रोजन पे दो सवाल पूछे जा सकते हैं आपकी क्लास में जो इंपॉर्टेंट है। पहला, अम्ल के साथ जब धातुएं अभिक्रिया करेंगी तो कौन सी गैस बनेगी, तो ऑप्शन है हाइड्रोजन। दूसरा, ऐसी कौन सी गैस है जिसको हम जलाते हैं तो उसमें से पॉप साउंड या फिर पट पट की आवाज आती है, तो उसका भी उत्तर होगा हाइड्रोजन। ठीक, चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है? ऑप्शन है तांबा, लोहा, सोडियम या फिर सीसा। ठीक है, तो इसका कौन सा उत्तर सही होगा? ऑप्शन सी, यानी कि सोडियम। सोडियम जो है ये बहुत ही नरम धातु होता है। ठीक है, ये इतना नरम होता है कि इसको हम आसानी से चाकू से काट सकते हैं। ठीक, चलिए इस वीडियो में इतना ही। फिर से बोल रहा हूँ, अगर आप चाहते हैं अलग अलग सोशल मीडियाज़ पे hindi medium को फॉलो करना तो यहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल्स पे जा सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जल्दी ही मिलेंगे अगली वीडियो में।